Hello students, I welcome you again in my practical session of first year botany practical class. ठीक है स्टूडेंट्स, हमने अभी तक सिलेबस पढ़ लिया, हमने क्लोरोफाइसी के मेंबर पढ़ लिए, हमने साइनोफाइसी के मेंबर पढ़ लिए। आज हम जो मेंबर पढ़ने जा रहे हैं वो है वो है आपके जेंथोफाइसी का वाउचीरिया और फियोफाइसी का एक्टोकार्पस। ठीक है ना, ये आपको ये ये टर्म्स आपको अच्छे से आती होंगी। हमने क्लासिफिकेशन में पढ़ा था, जब हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि फ्रिश ने एल्गी को इलेवन क्लासेस में डिवाइड किया है ना, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, साइनोफाइसी, रोडोफाइसी। ऐसे ही जेंथोफाइसी का मेंबर हम वाउचीरिया पढ़ेंगे और फियोफाइसी का मेंबर हम एक्टोकार्पस पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम क्लासिफिकेशन पढ़ने जा रहे हैं। क्लासिफिकेशन में वर्गीकरण, डिवीजन थैलोफाइटा, उसके हम कितनी बार हम रिपीट कर चुके हैं कि डिवीजन थैलोफाइटा that is जो है डिवीजन जो है बॉडी जो है थैलसनुमा होती है, प्लांट बॉडी जो होती है वो डिफ्रेंशिएटेड नहीं होती, सेक्स ऑर्गन्स इसमें कई बार बहुकोशिकीय भी होते हैं, कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी हुई होती है। ठीक है ना, तो ये सब चीज़ें हैं। अब हम पढ़ेंगे क्लास फियोफाइसी, जो हमारा जो कंसर्न है that is class Phaeophyceae, ये जो इसकी क्लास है फियोफाइसी, जो मेंबर हम पढ़ रहे हैं एक्टोकार्पस पढ़ रहे हैं। फियोफाइसी का मतलब इसमें थैलस प्राय भूरा ब्राउन एल्गी बोलते हैं। फियोफाइसी के मेंबर को हम जैसे अभी हम पहले क्लोरोफाइसी के मेंबर को ग्रीन एल्गी बोलते हैं, साइनोफाइसी के मेंबर को हम ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं, फियोफाइसी के मेंबर को हम ब्राउन एल्गी कहते हैं। भूरा अचल बहुकोशिकीय तथा निश्चित आकार का होता है। कोशिकाओं में एक केंद्र की, जिनकी कोशिका भित्ति किसके बनी होती है, सेलुलोज की बनी बनी हुई होती है, फ्यूसिनिक एसिड भी होता है और एल्जिनिक एसिड भी होता है। इसमें जो क्लोरोफिल पिगमेंट है वो ए, सी और सी होता है। ठीक है ना, और इसमें जो कैरोटीन है, कैरोटीन, फ्यूकोजेंथीन, डायटोजेंथीन तथा जेंथोफिल उपस्थित होता है। अब इसमें अभी तक हम पढ़ते हैं स्टार्च फूड होता है। अब इसके अंदर साइन फियोफाइसी फियोफाइसी के अंदर जो रिजर्व फूड मटेरियल होता है बच्चों, वो लेमिनेरियन स्टार्च व मैनिटॉल होता है। ठीक है, इसमें चल बीजाणु, युग्मक नाशक, तर्कुनुमा शेप के होते हैं तथा पाश में दो असमान प्रकार, मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप, मतलब कई बार जो समान प्रकार की होती हैं इक्वल कशाभिका हैं, असमान मतलब अनइक्वल फ्लैजिला इसमें उपस्थित होते हैं। इसमें अलैंगिक प्रजनन जो होता है मोनोस्पोर्स या चतुष्बीजाणु टेट्रास्पोर या चल बीजाणु के द्वारा होता है। लैंगिक जनन आइसोगैमस, एनआइसोगैमस और ऊगैमस, मतलब समयुग्मकी, असमयुग्मकी और विषमयुग्मकी। तो ये फियोफाइसी के इसके जो एक्टोकार्पस है ये इसके इसके स्पेशल कैरेक्टर्स हो गए। अब हम ऑर्डर पढ़ेंगे एक्टोकार्पेल्स। जब हम ऑर्डर एक्टोकार्पेल्स पढ़ेंगे तो थैलस जो है विषम तांतुकी होता है, श्यान भाग मूलाभास मतलब राइजॉइड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, मूल का आभास मतलब जो कि मूल मतलब रूट, जड़ के आभास जबकि ऊर्ध्व भाग शाखित गुच्छों के रूप में होता है। कोशिका विभाजन स्थानीय नहीं ले, लेकिन इंटर अंतर्वेशी होता है। इसमें दो तरह के स्पोरेंजिया, जो इसका एक स्पेशल कैरेक्टर है किसका, एक्टोकार्पेल्स का। इसमें एक कोष्ठिकीय यूनिलोक्यूलर और बहुकोष्ठिकीय मतलब प्लूरिलोक्यूलर बीजाणुधानी उपस्थित होती है। ये एक्टोकार्पेल्स का स्पेशल कैरेक्टर। फैमिली एक्टोकार्पेसी। थैलस जो है विषम तंतु की शाखित तंतु में ऊर्ध्वभाग की शाखाओं के अंतिम उपांतीय रूम में टर्मिनल हेयर्स पाए जाते हैं। बीजाणु भित्त की एक कोष्ठिकीय बीजाणुधानी में अर्धसूत्री विभाजन और युग्मोद्भिद पट द्वारा समयुग्म का परिवर्धन इसमें होता है। और कोशिकाओं में एक केंद्र की जिसमें अधिक फीते के समान रिबन शेप इसकी होती है और चक्रिक क्रोमेटोफोर उपस्थित होता है। अब जीनस हम एक्टोकार्पस को देखते हैं। एक्टोकार्पस, एक्टोकार्पस में तंतु में कोशिकाएं एक पंक्ति अंदर यूनिसेरिएट में विन्यसित रहती हैं। ट्राइकोथैलिक वृद्धि होती है, शाखाएं पार्श्वीय होती हैं। द्विगुणित थैलस पर एक कोष्ठिकीय एवं बहुकोष्ठिकीय बीजाणुधानी, जबकि अगुणित थैलस, द्विगुणित मतलब डिप्लॉइड है ना, उस पर एक कोष्ठिकीय और द्विगुणित दो हो, जबकि अगुणित थैलस पर एक कोष्ठिकीय बीजाणुधानी का परिवर्तन होता है। और कोशिका भूरे वर्णक चक्रिका भाग अथवा फीते के आकार मतलब ब्राउन, और एक्टोकार्पस मतलब ब्राउन एल्गी और चक्रिक में और रिबन लाइक शेप इसकी होती है, ठीक है ना। ये हमने समझ लिया एक्टोकार्पस का पूरा क्लासिफिकेशन। अब हम इसका डायग्राम देखेंगे। एक्टोकार्पस का जो डायग्राम है आपको मैं बताने जा रही हूँ, ठीक है ना। ये इसका मैंने आपको बताया ना, इसमें दो सिस्टम होते हैं। ये नीचे वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है, ये वाला पार्ट, ये इसका प्रोस्टेट सिस्टम है और ये इसका इरेक्ट सिस्टम है, ठीक है। अब इसको जब हम इसके स्पोरेंजिया का स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको ये दिखाई दे रहा है, इसके ये वाला इसमें एक कोष्ठिकीय स्पोरेंजिया यूनिसेलुलर ये दिखाई दे रहा है आपको। ये मेन इसकी ब्रांच है, रिबन शेप इसका स्ट्रक्चर है और एक कोष्ठिकीय यूनिलोक्यूलर स्पोरेंजिया इसमें पाए जाते हैं। इस डायग्राम के माध्यम से आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें इंटर अंतर्वेशी इंटरकैलरी मेरिस्टेम पाया जाता है, ठीक है। इस डायग्राम के माध्यम से भी आप समझ पाएंगे। जब हम नेक्स्ट इसके उस पर जाएंगे, ठीक है, इस डायग्राम को हम एनलार्ज करके देखते हैं तो ये आप देख पा रहे हैं, अगर एक इसको हम माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे तो बीच वाला पार्ट, सेंट्रल वाला part nucleus, cell wall, pyrenoid, बीच वाला पार्ट पायरेनॉइड दिख रहा है आपको, क्रोमेटोफोर जो आपको बीच वाले पार्ट में दिखाई दे रहे हैं, साइटोप्लाज्म। ये एक सेल का, जब हम इसको लेंस के, इसको माइक्रोस्कोप के हाई पावर में जब अपन देखेंगे तो हमको इस तरीके से सेल स्ट्रक्चर हमको दिखाई देगा, cell wall, pyrenoid, nucleus, chromatophore, ठीक है ना।
इसमें इसके अंदर फ्यूकोजेंथीन होता है, है ना, जो आप, जो कि इसका स्पेशल करेक्टर्स होता है, ठीक है। और फिर इस वाले, इसको जब हम बहुत ध्यान से देखेंगे, इस डायग्राम को ध्यान से देखेंगे तो हमको सेल वॉल, पाइनॉइड, न्यूक्लियस और क्रोमेटोफोर, तो ये, ये हमको एक्टोकार्पस का, आपको जब आप practical क्लास में जब आप डायग्राम बनाएंगे तो आप इस डायग्राम को बना लीजिएगा, एक इस डायग्राम को बना लीजिएगा और एक इस डायग्राम को बना लीजिएगा, तो हाँ आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से इसके स्ट्रक्चर है, किस तरीके से cell wall, pyrenoid, nucleus, chromatophore. So बच्चों ये है एक्टोकार्पस, मतलब एक्टोकार्पस मतलब ब्राउन एल्गी, ठीक है। प्रोस्टेट सिस्टम, इरेक्ट सिस्टम, इसमें दो तरह के स्पोरेंजिया होते हैं, एक कोष्ठिकी और बहुकोष्ठिकी, जो कि अभी तक हम जितनी भी एल्गी पढ़ रहे हैं उसमें हमने इस तरह के स्पोरेंजियल स्ट्रक्चर नहीं पढ़े थे और सिर्फ एक्टोकार्पस के अंदर एक कोष्ठिकी और बहुकोष्ठिकी स्पोरेंजिया पाए जाते हैं। तो ये बच्चों ये हो गया आपका एक्टोकार्पस। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे वाउचीरिया। ये वाउचीरिया जो है आपके जेंथोफाइसी का मेंबर है, ठीक है ना बच्चों। वाउचीरिया जो है जेंथोफाइसी का मेंबर है। डिवीजन थैलोफाइटा के हम सारे कैरेक्टर्स पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ेंगे जेंथोफाइसी के स्पेशल कैरेक्टर कि जेंथोफाइसी में स्पेशल कैरेक्टर्स क्या है, और हम जो जेनरा पढ़ रहे हैं वो है वाउचीरिया। इसमें क्या होता है, इसको हम अभी तक हमने green algae, blue green algae, brown algae, इसको बोलते हैं हम येलो ग्रीन एल्गी। हरित लवक में chlorophyll A, B, beta carotene और ज़ैंथोफिल कैरोटीनॉइड्स की मात्रा बहुत अधिक मात्रा में उपस्थित होती है। थैलस की कोशिका भित्ति में पैक्टिन पदार्थ, उसमें एल्जिनिक एसिड था, है ना, इसमें पैक्टिक पदार्थ बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। संग्रहित भोजन पदार्थ जो है लिपिड, ल्यूकोसिन और क्राइसोलैमिनिन होता है, उसमें लैमिनेरिन मैनिटॉल था। अनित, इसमें जो हरित लवक है वो किस तरह के शेप में होते हैं, डिस्कॉइड, चक्रिकाकार डिस्कॉइड और पाइनॉइड रहित होते हैं। इसमें चल कोशिका मोटाइल सेल जो होती है विषम कशा मतलब हेट्रोकॉन्टिक, उसमें अनइक्वल टाइप के फ्लैजेला था ना, मैंने आपको बताया था उसमें किसमें, जब हमने फियोफाइसी का एक्टोकार्पस पढ़ा था उसमें हमने अनइक्वल पढ़ा था। इसमें क्या है, विषम कशाभिक मतलब बहुत सारे हैं, और विषम कशाभिक को क्या बोलते हैं हम, हेट्रोकॉन्ट, जिसमें लंबाई पेंटोनिमेटिक या एक्रोनिमेटिक प्रकार की होती है। ये जेंथोफाइसी का स्पेशल कैरेक्टर है। अब हम पढ़ेंगे इसका ऑर्डर हेट्रोसाइफोनेल्स। अब हेट्रोसाइफोनेल्स ऑर्डर का स्पेशल कैरेक्टर क्या है, इसमें थैलस क्या है, एक कोशिकीय नलिका ट्यूबुलर होता है, पटरित एवं संकोशिकी, सेप्टा रहित। इसका मेन थैलस का जो मेन स्पेशल कैरेक्टर है वो पट रहित संकोशीय सिनोसिटिक एल्गी बोलते हैं। अगर अभी तक की जितनी भी हमने एल्गी पढ़ी उसमें हमने एक भी बार ये वर्ड नहीं हमने यूज़ किया, संकोशीय मतलब सिनोसिटिक एल्गी, इसमें किसी तरह के पट की फॉर्मेशन नहीं होता। संग्रहित खाद्य पदार्थ इसमें तेल होता है। थैलस के मध्य में रिक्तिका हरित लवक एवं कई वर्णकीय क्रोमेटोफोर इसमें उपस्थित होते हैं।
अलैंगिक जनन चल बीजाणुओं व एप्लेनो बीजाणुओं द्वारा होता है। लैंगिक जनन सम, असम और विषम, मतलब अगर हम जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं हेटेरोसाइफोनेल्स के अंदर तो इसमें तीनों तरह का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। वाउचीरिया क्लास, वाउचेरियसी फैमिली के बारे में बात करते हैं तो कुल के अभिलक्षण गण में हेटेरोसाइफोनेलिस के समान ही इसके कैरेक्टर्स पाए जाते हैं। वाउचीरिया को अगर हम देखते हैं तो संकोशिकी सिनोसिटिक एल्गी, जो कि अभी तक इतने सारे एल्गी पढ़ी हमने उसमें नहीं देखा, यही एल्गी सिनो संकोशी सिनोसिटिक होती है। तंतुनुमा शाकित पादप जो आधार भाग से मूलाभास से स्त्री, मतलब आधार भाग क्या है, इसके मूलाभास होते पाए जाते हैं। संग्रहित पदार्थ इसमें तेल होता है। अलैंगिक जनन में सीनोजूनोस्पोर के द्वारा सीनोचल बीजाणु अलैंगिक जनन, और लैंगिक जनन विषम युग्म मतलब ऊगैमस टाइप का होता है। तो ये तो हो गए वाउचीरिया के क्लासिफिकेशन के स्पेशल पॉइंट। अब हम वाउचीरिया को एज अ होल हम इसका डायग्राम के माध्यम से हम इसको समझ लेंगे। ठीक है, ये देखो आपको डायग्राम के माध्यम से मैं आपको समझा दूं। ये देखें, आपको मैंने बताया था ना इसके मूलाभास राइजॉइड्स होते हैं, ये थैलस है। देख रहे हैं इसमें किसी भी तरह का थैलस में आप देख रहे हैं किसी भी तरह का पट का फॉर्मेशन नहीं है और न्यूक्लियाई अरेंज्ड है। तो इस तरह के जो स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, सीनोसिटिक या संकोशी एल्गी। ठीक है, बेलनाकार तंतुमय शाखित पट रहित संकोशी होती हैं। तंतु के पार्श्वीय भाग से उत्पन्न होने के कारण थैलस कई बार आपको ये दिख रहा है, आपको कई बार ये ये वाला जो पार्ट है ना, इसमें डाइकोटोमसली ब्रांच मतलब द्विभाजी शाखित प्रतीत होता है और आधारी भाग में इस तरह से मूलाभास की शाखाएं उत्पन्न होती हैं। ठीक है, अब हम इस इस डायग्राम को देखेंगे भी थैलस की संरचना। ये थैलस, इसका थैलस स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है और आपको ये इसमें राइजॉइड दिखा रहे हैं। अब जब हम इसके सेल स्ट्रक्चर को देखेंगे, ठीक है ना, अभी तक हमने इसका थैलस स्ट्रक्चर देखा कि हमको किस तरह, जब हम इसको नॉर्मल माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो हमको इस तरह का थैलस स्ट्रक्चर दिखाई देता है, लेकिन जब हम माइक्रोस्कोप को हाई पावर में देखते हैं तो हमको इस तरह का सेल स्ट्रक्चर दिखाई देता है। कोशिका भित्ति पतली द्विस्तरीय होती है, बाह्य परत पैक्टोज के तथा भित्तीय परत इसमें सेलुलोज की बनी हुई होती है। ये जो इसकी सेल वॉल आपको दिख रही है ना, ये सेल वॉल इसकी, ठीक है। थैलस में एक रिक्तिका संपूर्ण लंबाई में वैक्यूल जो आपको दिख रहा है संपूर्ण लंबाई में फैली रहती है तथा कोशिका द्रव्य रिक्तिका तथा कोशिका भित्ति के मध्य में रहता है। ठीक है, और वैक्यूल न्यूक्लियाई ऑयल ड्रॉपलेट्स के भोजन के रूप में होता है, क्रोमेटोफोर्स जो होता है। ठीक है, तो हमको इस डायग्राम के माध्यम से थैलस स्ट्रक्चर और सेल स्ट्रक्चर हमको वाउचीरिया का समझ में आ गया। ये येलो ग्रीन एल्गी है, वो ब्राउन एल्गी थी, ये सिनोसिटिक है, उसमें स्पोरेंजिया थे, यूनिलोकुलर प्लूरिलोकुलर। तो हमने अभी तक जितनी भी हम पढ़ रहे हैं, क्लोरोफाइसी के मेंबर पढ़ रहे हैं, चाहे हमने साइनोफाइसी के मेंबर पढ़ा, अब हमने फियोफाइसी पढ़ा, जैंथो, तो कोई भी एक दूसरे से समानता नहीं है, सब में कोई ना कोई पिक्यूलियर कैरेक्टर है जिसके आधार पे हम उसको पहचान सकते हैं और हम बता सकते हैं कि ये कौन सी क्लास का मेंबर होगा। तो बच्चों हमारे क्लोरोफाइसी के मेंबर हो गए, हमारे साइनोफाइसी के मेंबर हो गए, एक हमने जेंथोफाइसी, एक हमने फियोफाइसी का मेंबर पढ़ लिया।
सो, इस तरह से इस तरह से अभी हम अब अब हम नेक्स्ट क्लास में हम रोडोफाइसी का मेंबर पॉलीसाइफोनिया पढ़ेंगे और इस तरह से हमारा क्लासिफिकेशन ऑफ एल्गी के साथ साथ में पूरा क्लासिफ जितने भी जेनरा आपके कोर्स में हैं एल्गी के वो कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, thank you students.